नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं India Potato Hindi. दोस्तों, आज मैं इस वक्त उपस्थित हूँ पश्चिम बंगाल की हुगली जिले की धनियाखाली ब्लॉक की काना नदी गांव पे। दोस्तों, आज यहाँ पे हमारे साथ है धनियाखाली मुकाम की जाने माने आलू व्यापारिया तथा किसान भाई साहब। तो दोस्तों, आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ, अभी फ़िलहाल जो देख रहे हैं कि हम लोग वर्तमान पे यूपी में आलू का काफ़ी रेट हाई हो चुका है। हाई रेट पे ही यूपी में आलू लोड हो रहे हैं, कोल में आलू जमा हो रहा है। तो ऐसी स्थिति पे, ऐसी पोजीशन पे एक मार्च 2024 से कोल्ड खोलेंगे बंगाल पे शायद, अगर सरकार की तरफ से कोई नोटिस आया तो, नहीं तो एक तारीख से स्टोर खुलेंगे, सभी को पता है। तो इस वक्त हम पता करेंगे ये जो धनियाखाली मुकाम है, धनियाखाली मुकाम पे आ, खेत का क्या स्थिति है इसके बारे में, और यहाँ की आलू के बारे में, कोल्ड वाला आलू के बारे में क्या जानकारी हम लोग पाते हैं यहाँ की व्यापारी साहबों से। चलिए अभी देख लेते हैं। तो नमस्कार सुजीत बाबू, नमस्कार, माइक पकड़िए।
नमस्कार।
तो सुजीत बाबू, हम जिस क्षेत्र पे इस वक्त खड़े हैं यहाँ पे तीनों वैरायटियों की आलू खेती हो रहा है। देख पा रहे हैं जो ये है हिमालिनी, ये वाला ज्योति और ये वाला चंद्रमुखी।
हेमालिनी, ज्योति और ये चंद्रमुखी सैंतीस सतानब्बे।
अच्छा, मेनली माने ये हो रहा है देवदास, वो है पारो और इधर है चंद्रमुखी।
चंद्रमुखी।
तो ये खेती बाड़ी के बारे में तो हम पूछेंगे, लेकिन मुझे बताइए कि आज आपके इधर खेती आलू यानी पुखराज आलू का क्या रेट बिक्री हो रही है? क्या रेट है?
पाँच सौ पच्चीस रुपया, पाँच सौ पच्चीस रुपया, पच्चीस रुपया एक पैकेट का, पचास किलो,
पाँच सौ पच्चीस रुपया एक पैकेट का भाव है, पचास किलो का। सुपर क्वालिटी, अच्छा एक क्वालिटी बढ़िया।
सुपर क्वालिटी, बढ़िया।
और छोटा मोटा जो गुल्ला आलू मिल रहे हैं उसका क्या रेट है?
कलकत्ता वो यहाँ बिकता नहीं अभी, अभी कोई दम नहीं है उसका।
छोटा दाम नहीं है।
नहीं नहीं।
एक सौ बीस ओके, और और कौन कौन सी वैरायटी के आलू का आज खुदाई चल रही है यहाँ पे?
यहाँ पर कोलंबो चल रहा है और कोलंबो का उसे पच्चीस रुपया ज़्यादा है, साढ़े पाँच सौ।
रेट क्या है आज?
और हिमालिनी
और और S S S S six
ए सिक्स नहीं, यहाँ पर होता नहीं, नहीं।
S six होता नहीं है। ओके, और कोल्ड कितना है आपके मुकाम पे? टोटल दो है ना?
मेरा मुकाम में दो स्टोर है,
गांव पे काना नदी पे दो है, और टोटल अगर धनियाखाली की बात किया जाए कितना?
काना नदी में दो है। ट्वेंटी सिक्स कोल्ड स्टोरेज है तो टोटल धनियाखाली ब्लॉक में ट्वेंटी सिक्स कोल्ड स्टोरेज है।
अच्छा
और पिछले साल जो लोड हुआ था सेवेंटी टू लैक्स पैकेट,
अच्छा, इस साल कितना लोड होगा, क्या लगता है?
ऐसा ही लोड होगा, ऐसा ही होगा।
वैसा ही होगा। अच्छा, तो ये जो तीनों खेत हम देख पा रहे हैं, हिमालिनी, ज्योति और चंद्रमुखी, ये तीनों क्या बारिश दिसंबर की बारिश के पहले गड़ाई हुआ है या बाद बाद में गड़ाई हुआ है?
ज्योति और चंद्रमुखी बाद में, वृष्टि का बाद में गाड़ी हुआ है,
अच्छा, तो यानी इसका एज होगा करीब पंद्रह बीस दिसंबर हुआ है,
दो महीना, दो महीना से ज़्यादा।
पैंसठ सत्तर दिन, साठ सत्तर दिन एज है।
हाँ हाँ ऐसा ही, ऐसा ही होगा। हाँ हाँ हाँ।
तो हमें का इस बार पैदावार क्या होगी, आप हमको क्या लगता है? एक बार आप थोड़ा आ, हमारी जो दादा है एक खुदाई कीजिए ना।
चंद्रमुखी
एक आलू के खेत को हम लोग देख पा रहे हैं कि एक बेल पे कितना आ, आलू की फसल आ रहा है वर्तमान पे। थोड़ा एक बार देख लेते हैं। ओ my God छः सात। उठाइए ना आलू उठाइए उठाइए एक हाथ में ले। एक पौधे पे या फिर एक बेल पे करीब आ, सात छः सात सात।
सात।
साइज ऐसा तो नहीं होता और फिर बढ़िया हो जाएगा।
लेकिन इस साल ट्यूबर ज़्यादा है।
ओके।
ऐसा ट्यूबर होता नहीं, हर साल चार पाँच ट्यूबर होता है, मोटा होता है।
अच्छा।
अभी तक अभी तक इसका एज है एट्टी डेज का नीचे और इसका सिक्स
अच्छा कब कब से खुदाई शुरू होगा ये वाला आलू?
पौधा है। ये वाला आलू मार्च का दस तारीख।
मार्च की दस तारीख के बाद ये आ, शुरू होगा।
दस तारीख। खुदा हो खुदाई सोड़ा होगा।
अभी फिलहाल आपकी धनियाखाली पे जो आलू खुदाई चल रही है वो जो अगेती वाला आलू वो मेनली कहाँ बिक्री हो रही है दादा?
हाँ हाँ हाँ। कलकत्ता साइड में जा रहा।
कलकत्ता। कलकत्ता की कहाँ कहाँ जाती है मेनली?
कोलकाता सब सभी कलकत्ता नॉर्थ साउथ सब कोलकाता में जाता है।
ओके और लोडिंग टाइम पे जब अनलोडिंग टाइम पे जब आलू कोल्ड से बाहर निकलते हैं वो मेनली कहाँ कहाँ बिकता है?
हो हर कोलकाता में जाता है।
कोलकाता और
यहाँ पर यहाँ पर जो शॉर्टिंग होता है सबसे अच्छा शॉर्टिंग और प्राइस भी सबसे अच्छा होता है।
ओके आ, ये नहीं जाती आंध्र आंध्र पे नहीं जा रहा है?
आंध्र उड़ीसा जाता नहीं यहाँ से।
साउथ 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 पे?
यहाँ पर जो क्वालिटी होता है वो सबसे सबसे अच्छा क्वालिटी होता है।
जी इधर आइए। हम्म।
वो कोलकाता जाता है साउथ जाता नहीं यहाँ पर से।
ओके। अच्छा आप पहले शुरुआत में आपने जो बोला आज का अगेती आलू का जो रेट है पुखराज का आपने 525 ये पॉइंट लोड है।
पाँच सौ पच्चीस। पॉइंट लर्न
आ, किसान भाई क्या रेट मिल रही है फ़िलहाल?
चार सौ अस्सी।
चार सौ अस्सी। खुश है किसान?
हाँ खुश है।
खुश है।
हाँ।
आ, क्या उनका बयान क्या है? क्योंकि मुझे जितना जानकारी है कि एक बीघा पुखराज आलू का खेती करने में बहुत सारे रुपया खर्चा होती है करीब बीस हजार के ऊपर खर्चा होती है।
बीस से ज़्यादा है ये।
बीस के ऊपर बीस से ज्यादा खर्चा होती है।
यहाँ पर ट्वेंटी टू से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड खर्चा होता है।
खर्चा खर्चा हो जाती है।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन फिलहाल वर्तमान पे उनको सही रेट मिल रहा है।
अस्सी से अस्सी से नब्बे पैकेट होता है एक बीघा में।
एक बीघा पे हो रही है।
हाँ हाँ हाँ।
और कोल्ड वाला आलू का क्या स्थिति होगा? ये जो ज्योति आलू जब इसका खुदाई शुरू होगा या फिर ये जो चंद्रमुखी या फिर ये जो यहाँ पे जो है हिमालयनी हाइब्रिड वाला इसका पैदावार कितना निकलेगा आपको क्या लगता है?
अभी तक जो पैदा है पेड़ है पैदा तो अच्छा ही होगा ऐसा ही सोच रहा है।
जी। पैदा पैदावार ठीक ठाक ही होगा।
हाँ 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 हाँ। अभी तक ठंडी है।
यूपी में हम देख पा रहे हैं कि आलू का भाव काफी ज्यादा हो चुका है लोडिंग प्राइस क्या कारण है इसका?
उसका जो सोच रहा है कि बंगाल में चाष हुआ नहीं सेकंड टाइम चाष हुआ है उसका एज है सिक्सटी डेज इसीलिए वहाँ पर आलू होगा नहीं।
सिर्फ यूपी का आलू जो है वो ऑल इंडिया में जाएगा, इसीलिए यूपी में ज़्यादा भाव में लोड हो रहा है।
ऐसा सोच कौन रहा है?
ऐसा
हाँ, ऐसे ही सोच रहा है।
क्यों क्यों ऐसा सोच रहे हैं? उनको सोचने का तो हर चीज का तो एक कारण होती है।
कारण होते हैं, वो जो यूट्यूबर है वो इसको यही मैसेज देता है। मैं हिंदी में जो यूट्यूबर है उसको भी सुनता है, वो, वो लोग बोलता है कि बंगाल का एज है सिक्सटी डेज का नीचे, इसीलिए उसको वहाँ का जो आदमी है, हाँ, र्यूमर पैदा करता है।
र्यूमर्स पैदा करके र्यूमर्स पैदा करके वहाँ का माहौल काफी बढ़ा दिया है, ज्यादा बढ़ा दिया है वहाँ की लोगों ने, जिसकी वजह से आलू का थोड़ा लग रहा है कि वहाँ पे भाव ऊंचा हो गया है।
हाँ हाँ हाँ, ज़्यादा ज़्यादा बढ़ा दिया है। हाँ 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 ऊंचा हो गया।
बंगाल में जब खुदाई शुरू होगा दाम क्या होगा, आपको क्या लगता है? या फिर अभी बता नहीं सकते?
अभी तक बता नहीं सकते, ज़्यादा ही होगा।
हाँ, ऐसा ऐसा ही माफिक होगा।
ऐसा ही माफी होगा।
हाँ, ऐसा ही माफिक होगा।
बाहर से बाहर से आलू आएगा बंगाल में इस साल, क्या लगता है?
उत्तर बंग से आएगा।
नहीं, उत्तरी बंगाल तो बंगाल का ही छोटा भाई है,
वो तो बंगाली है।
नहीं, यूपी से, यूपी का
आउट ऑफ
यूपी से
वो जो वैरायटीज है ना, वो यूपी अनलोड में चलता नहीं है। वहाँ जो वहाँ का जो खेती वैरायटीज है और अलग जो वैरायटीज है यहाँ पर चलता नहीं।
हम्म
यहाँ पर जो वैरायटीज चलता है, ज्योति ज़्यादा चलता है और केसीएम और कोलंबो और हिमालिनी, यही चार पांच वैरायटीज यहाँ पर आदमी खाता है और कांचे में सब आलू खाता है।
हम्म अच्छा, इस साल से कोल्ड भाड़ा बढ़ेगा आपके इधर, सुनाई दे रहा है बंगाल में?
हो सकता है, वो तो गवर्नमेंट ठीक करेगा,
अभी डिक्लेयर नहीं है।
अच्छा, अभी तक
अभी तक डिक्लेयर नहीं
डिक्लेयर
डिक्लेयर नहीं हुआ
नहीं
नहीं है।
है।
है नहीं हुआ है।
अगर डिक्लेयर होगा तो तो समस्या में पड़ेगा ना किसान, आप जैसे
हाँ, वो
हाँ वो तो
व्यापारी लोग।
तो हर साल में पड़ता है, एक दो साल
समस्या ही होगा।
अभी तक मुझे मुझे जितना जानकारी है एक सौ अड़सठ रुपया बंगाल, दक्षिण बंगाल पे एक क्विंटल आलू रखने से,
अंदर अंदर ही पड़ता है। हाँ, आलू का स्टोरेज है।
हाँ
और साउथ पे एक सौ बहत्तर रुपया, सॉरी नॉर्थ बंगाल पे।
हाँ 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 हाँ
तो अगर इसका रेट बढ़ जाएगा एक सौ बिरानब्बे, सॉरी एक सौ नब्बे, एक सौ अड़सठ से एक सौ नब्बे हो गया, और नॉर्थ पे एक सौ बहत्तर से अगर एक सौ चौरानब्बे हो गया तो काफ़ी समय समय पड़ेंगे, क्योंकि आलू में
हाँ, समस्या तो हो गई,
समस्या होगा ही।
आलू में पैसा नहीं मिल रहा है, उसके ऊपर एक और बोझ, चिंता बढ़ा देगा।
बोझ।
हाँ
हाँ हाँ हाँ
तो अभी जो बंगाल पे देखिए बहुत सारे लोग ना सोचते हैं कि हम, यानी हम, मैं India Potato news व्यापारियों का दलाल हूँ, ऐसा लोग बोलते हैं, क्योंकि ना हम सही रिपोर्ट नहीं देते हैं।
हाँ।
तो इसके मामले में क्या कहेंगे उन आ, क्या बोलो कि मत बुद्धि व्यक्तियों को क्या बोलेंगे आप?
India Potato news जो देता है सिर्फ न्यूज़ देता है, कोई प्रेडिक्शन देता नहीं।
यस यस
इसीलिए India Potato ऐप्स को thanks जनाता हूँ, कोई प्रेडिक्शन देता नहीं।
एक्चुअली क्या एक्चुअली क्या है ना कि बुरा बुराई लगती है कि हम लोग इतना मेहनत करते हैं, हम लोग एक दस मिनट का वीडियो बनाने के लिए दस घंटा लगा देते हैं, 200 किलोमीटर 250 किलोमीटर जर्नी करके एक एक जगह से रिपोर्ट बनाना पड़ता
हाल हाँ हाँ हाँ
ठीक ठीक।
है।
हम्म हम्म हम्म
कुछ कुछ यूट्यूबर्स लोग हैं हिंदी भाषी, वो लोग जस्ट अपने घर पे ऐसी घर पे बैठ के <laughs> दो चार
रिपोर्ट तৈরি
रिपोर्ट हाँ हाँ हाँ।
व्यक्तियों से बातचीत करके, फोन पे बातचीत करके, ग्रीन स्क्रीन
हाँ हाँ
हाँ हाँ
लगा के वो लोग
हाँ
हाँ हाँ हाँ।
बहुत कुछ बता देते हैं, लेकिन जब ग्राउंड पे असल तस्वीर दिखते हैं उनमें सच पता चलता है।
लेकिन वो India Potato ऐप्स ही करता है। हम्म।
और और बंगाल में हमारा जो संगठन है, ऑल डिस्ट्रिक्ट का संगठन है बंगाल में, यही संगठन इंडिया में कहीं कोई भी नहीं है। और अच्छा होता।
अगर होता तो और भी अच्छा होता, क्योंकि किसान भाइयों के लिए कोई नहीं सोचता, सिर्फ व्यापारी लोग सोचते हैं।
व्यापारी लोग सोचता है बंगाल का हाँ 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 हाँ।
बंगाल का जो आलू व्यापारी समिति है, क्योंकि किसान की हर एक समस्याओं को लेकर आप लोग आवाज उठाते हैं।
हम लोग किसान है, इसीलिए किसान का दर्द हाँ किसान का दर्द पहले मैं समझता हूँ।
आप आप लोग भी खुद किसान घर से ही है,
महसूस करता हूँ।
महसूस करते हैं आप लोग पहले, क्योंकि किसान का संगठन नहीं है।
हाँ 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 हाँ।
किसान का संगठन होता भी तो उनका ये पावर नहीं होता कि वो लोग सरकार की आंख में आंख डाल के बातचीत कर पाए।
नहीं नहीं नहीं।
लेकिन आप जैसे व्यापारी लोग, आपकी समिति किसान की हर एक जब जितना भी व्यापारी है उनको क्या वार्ता देना चाहेंगे आपकी ओर से, आपकी यूनिट की ओर से,
इसीलिए बहुत कुछ यूट्यूबर है, लेकिन India Potato ऐप्स जो न्यूज़ देता है सिर्फ बंगाल का बंगाल का ही ज़्यादा ही देता है,
सही न्यूज सही न्यूज
हाँ, भलाई के लिए।
सही न्यूज़ देता है, आंखों देखा हाल जो बोलता है वही देता है। इसका कोई प्रेडिक्शन देता नहीं, दाम क्या होगा नहीं होगा कभी ये इस बात बताता नहीं, सिर्फ आंखों देखा हाल दिखाता है।
चाषी व्यवसायी के लिए भलाई के लिए बोल
भलाई के लिए। और क्या वार्ता देना चाहेंगे किसानों को और व्यापारियों को, चैनल के बारे में नहीं, आलू के बारे में?
किस दाम ज़्यादा मिल रहा है, प्रॉफिट भी हो रहा है। मार्ट से चाषी किसान को बिक्री सेल करना पड़ेगा, सेल कर करेगा तो अच्छा होगा।
মাঠ থেকে বিক্রি করা উচিত হ্যাঁ
अगर खेत से किसान भाइयों को अच्छी रेट मिलेगा तो उनको आलू बेचना चाहिए, है
हाँ अवश्य
बेचना चाहिए হুম
ना?
अवश्य।
ও
ओके, तो और कोई कुछ बोलना चाहेंगे आलू के बारे में?
না
कुछ कहना चाहेंगे
আমি হিন্দিতে সানিউল বলবে বলো।
सनीउल्दा, आप कुछ
बोलिए।
क्या बोलना चाहेंगे बोलिए। अगर हमारे चैनल के माध्यम अगर आपकी सजेशन से किसी का उपकार हो, क्या बोलेंगे आप उनको?
मैं किसान भाई को बोल रहा बोल रहा हूँ, जो इस साल 2026 साल जो साल हो, ये किसानों की साल है। आप लोग खेती से आलू उतर कर उसने बेच डालो, मैक्सिमम आलू बेच डालो, ट्वेंटी परसेंट आलू आप स्टोर में कोल्ड कीजिए।
मैक्सिमम आलू।
लेकिन अगले साल जो फिर तेईस साल में जो हुआ वो साल बहुत किसान और व्यवसायी को लॉस हुआ। इसलिए इस साल अभी 500, साढ़े पाँच सौ, छः सौ अभी रेट चल रहा है। तो किसान भाइयों को बोल रहा हूँ, ये साल आपके लिए साल है, आप ज़मीन से आलू उतर कर बेच दीजिए।
ओके, थैंक यू दादा, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे India Potato Hindi की ओर से आपकी धनियाखाली इलाके की आलू का
Thank you.
Thank you, thank you, thank you India potato apps.
थोड़ा जानकारी हमें बताने के लिए थैंक यू. चलिए आप लोग, मैं चलता हूं दोस्तों। आज का रिपोर्ट मैं यहीं पे अभी ख़त्म करूंगा क्योंकि हाँ अभी भी बहुत कुछ जानकारी आप लोगों तक पहुंचानी है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और आप लोगों ने जो आ, गलती कर रहे हैं कि हमें दोषी मानकर, दोस्तों हम हम न्यूज़ चैनल चलाते हैं, हम सही रिपोर्ट आप लोगों तक पहुंचाते हैं। हमारा काम नहीं है कुछ झूठा बोलना, कुछ प्रेडिक्शन करना या फिर कुछ भविष्यवाणी करना। आगे में क्या होगा ये देखा जाएगा। चलिए दोस्तों, आज का रिपोर्ट यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपसे मुलाकात होगी कल किसी जगह की आलू का खबर देंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहना, मस्त रहना। जय हिंद, जय किसान।